मतहदा अर्ब अमाराद की द्यासतों में तुफानी बारिशों से लेडिज ड्रैविंग से कसी नोहाची चार रही है इनकी तो ये तो नकल के काबिल भी नहीं है जो चोड़ा लिखा था कि शरम आने चाहिए वहाबी साओधियों को कब पलीद नापाक हिंदूओं को कई हमार में दोस्टों मेरे चैनल मोडी डिस में आपका सोगत है दोस्टों इस वीडियो को लाइक से और मेरे चैनल को सस्काइब करना मर भूलेगा तो दोस्टों आज पाक मीडिया बात करें डुबई के फ्लट के बारे में और आम लोगों कहना कि ये आर्टिफिसेर इन या क्लाम जी को पुला था तो इसलिए डुबई में फ्लट आया है तो पाकिस्तानियों ने ये लोजिक लगा के अब ये कहा कि भारत की वे से डुबई में फ्लट आया है तो पाकिस्तानी मीडिया इस पर बातचित करें और पाकिस्तानी मीडिया डुबई में जो फ्लट आया हुआ ह उसके लिए भारत को जिनमेदार बटा रहा है क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया का और कोई काम धंदा नहीं है। किसी जो हो रही है आपने देखा होगा दुबई में जिस तरह से बारिश होई है। किसी नोहाची चार रही है। इसलिए वो मैं अगर मेरे अलफाज कहीं जहर लूदना हो जाएं वो लोग अजाश्य करने वाले हैं। हम तो इस याश्य में नहीं पड़ते हैं। इनके लिए तो तेल गारा था, कीचड़ था। इनको क्या पता था क्या होता है। उन्होंने काओ भाई, इतना हमें टकाओ, तुम्हारे अलाद बेतर कर देते हैं। तुम्हारे पास जो गंड़कबाड कीचड़ जमा है तुम्हों तु चबल हो, तुम्हे तो तुम्हों तो तुम्हों कोई नहीं। हम इसके साथ एक ऐसा काम कर सकते हैं। यह अराम को शेराम कोई है, जो बड़ी बड़ी कंपनी दो की पाट्नी यह ती वो? विज्डम उनकी, जहानत उनकी, इनके तो ये तो नकल के काबिल भी नहीं है, जो बात आपने की है, बहुत जबरदस्त, ये बदनियत की क्या है, दुनिया में बने बनाएं मॉडल्स हैं, तो कौन सी तुम चलाकियां दिखाते हैं फिर रहे हों? एक बार मैं खुद UAE में था, इतनी के इस बार्शे तो नहीं जतनी मैंने सुनी है, मगर वो दर्मयानी नौयत की बार्शे थी, कोई वो आर्टिफिशल नहीं थी, कोई कुछ नहीं था, तो दुबई शहर जो था, वो काफी पैरलाइस चंद गंठों के लिए हो गया था, और वहां का ऐसा अब जो है, एक इन्फरस्ट्रक्चर का हाल है, और जो वहां पे जो इन्वार्मेंटल सिचुएशन है, तो वो है, अब इसमें UAE को और दूसरे देशों को जो आसपास के हैं, यह सबक मिल रहा है, कि हमें इन्फरस्ट्रक्चर अपना अब इस हसाब से बनाना है, कि पानी की नकासी हो, सब कुछ हो, अब पाकिस्तानी जो मर्जी मतब में क्या को बखते रहें, जो बख रहें, कि यह उनके मंदर की वज़ा से ऐसा हुआ, तो यह तो मतब है, इनको तो मंदरों से नफरत है 47 से, बलकि उससे पहले ही, इनके तो इन्हेरिटेड बार्बारिक हिटलर ने, वो अपने वक्त काई कि हिटलर था वर्स देना हिटलर, उससे तो अपने बाई और बाप को नहीं छोड़ा थे, उनको मार दिया, तो यह जो इनका है ना एटिचूट, यह मंदरों की वज़ा से दुबई पे अजाब आया, तो यह स्टुपड लो अगर वो आलमे दीन इस गटिया लेवल पर उतर सकता है, तो बाकी लोगों से तो हम कुछ भी तो बहुत हैरत होई थे उनके, उनके स्टेटमेंट से तो मैं बहुत हैरा नहीं, मजीब भी बाते कर रहे हैं, तो यह मैंटली गॉन पीपल, मतलब कोई इनका मुझे इमकान न हिराब के तो एनिहाओ, यूएई की जो आपने बात की, बाश्यों की जो बात की, आइम प्रिटी कान्विडेंट के वो लोग इस पर काम करेंगे, आएंदा कुछ सालों में, अब वो यह जान चुके हैं, के भी कलाइमेट चेंज के इस्यूस हैं, अगर हम आर्टी विशे रेन भी चाहिए, तो भी पानी का नकास तो अच्छा होना चाहिए, देल काम हो बते हैं, लेकिन मेरी अपनी सोच यह है, के वेरी वास्ट मेजरिटी ओफ पाकिस्तान है ना, वो, देखें, मैं, मेरे पास मैंने स्क्रीन शॉर्ट निकाल के रखा है, मैं कराची के एक वोट लिखें हैं, सारी वाइट कोलर जोग करते हैं, कल उसमें किसी ने एक वीडियो लगाई, कि खाना काबा है ना, उसमें से कुछ लोग निकल रहें, कुछ अंदर जा रहें, और उसका वीडियो में उसने उर्दू में नीचे काफी लंबा चोड़ा लिखा था, कि शरम आनी चाहिए वहाबी साओधियों को, कि अब पलीद नापाक हिंदूओं को मक्का में आने की इजासत है, जुलाई 2024 से साओधिय अरब सबको इजासत देगा, अब आप सोचें, और उसमें नीचे कई लोगों के कॉमेंट, वार्सप गुरूप में, तो ये पढ़ा लिखा कराच का गुरूप था, तो सोचें किस हद तक वहाँ पर एक्स्ट्रीमिजम है, चले दोस्तों इस वीडियो बात करते हैं, तो पाकिस्तानियों के लोजिक का जवाब दे कोई फाइदा ने, तो मैं इस पे नहीं जाँगा कि डुबई का फ्लाद हिंडू टेंपल की वरसे आया है या नहीं, और जहां तक डुबई में या सोचें अरब में फ्लाद की बात है, तो मैंने ऐसे फ्लाद पहले भी दिखे हुए एक्स्ट्रीमिजम की वरसे, और ये क्लाइमेट चेंज की वरसे हो रहा है, तो डुबई को अपने इंफ्रेस्ट्रक्चर को ठीक करना पड़ेग और नहीं, उन्होंने कोई जेन सीडिंग की थी, जिसकी वरसे एक्स्ट्रेस्ट्रेन हो है, तो ये चीज़े भी सोचेंज मेट चल रहे थी कि आर्टिफिसर्ट्रेन की वरसे, ज्यादा बार इस गलती से होगी, तो ऐसा नहीं है, डुबई सही करने का है, और आखिर में मैं ये काऊँगा कि आर्टिफ भाई ने सही करे पाकिस्ता में जो अमिल एजुकेटर्ट लोग है, वो भी ऐसी बगवास करते हैं, और ये पाकिस्ता ने एक यूट्यूबर नहीं कहाता कि जब उन्होंने एक पड़े लिखे बड़े कमपनी के सीओ से बाचीर खिती, तो उन् कहान या सुनाई है, जो आर्टिफ भाई ने यहां पर सुनाई, तो पाकिस्तान में हर जेगे ऐसे लोग मौजूद है, एडूकेशन से इसका कोई रिस्ता नहीं है, तो चिले देखते हैं कि फीजर में कहाता है, दोस्तों वीडियो देखने ही लोग बड़े शिकिया, और ह